बात करने वाले नीदरलैंड वर्सेस इंग्लैंड के बीच होने वाले आज के आखिरी यानी कि पांचवें ECC T10 मैच के बारे में। हर एक प्लेयर का सारा इंफॉर्मेशन, कौन किस नंबर पे बल्लेबाजी के लाएगा, कौन कितने और बॉल करके देने वाला है, इस मैच का आपके लिए पिच रिपोर्ट क्या होगा, प्लेइंग इलेवन क्या होगा, प्लेयर्स बदल क्या होगा, दो से तीन आपके लिए कौन से ऐसे प्लेयर को आपको रिस्क लेना होगा जो कि आपको इस मैच में जीएल में पैसे कमाने में मदद करके दे पाएंगे। स्मॉल लीग में आप कैसे परफेक्ट टीम बना सकते हो, कौन सी टीम ये मैच जीत सकती है, सभी चीजों के ऊपर वन बाय वन बात करेंगे। बस आपको एक ही चीज का ध्यान देना है, ये जो भी मैं आपको टॉस होने के बाद अपनी फाइनल टीम भेजूंगा, जिससे भी मैं खुद अपने पैसे लगाऊंगा, वो टीम मैं अपने Telegram Channel को आपको फ्री में अपनी फाइनल टीम भेज दूंगा। हमारे चैनल का लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन बॉक्स से पिन किया हुआ लिंक मिल जाएगा, जहां से आप फ्री में ज्वाइन हो पाओगे। ना मिले तो सीधे सीधे कमेंट करके पूछ लेना, उसका भी आपको रिप्लाई मिल जाएगा, यानी कि आपके पास लिंक भेज दूंगा। सबसे पहले ये जो मैच होने वाला है, मुझे लगता है कि इंग्लैंड की टीम इस सीजन की सबसे स्ट्रॉन्ग टीमों में से एक है, तो इंग्लैंड की टीम के जीतने के चांस थोड़े से ज्यादा है। ये जो मैच होने वाला है ये आपको केरतामा के ओवल में देखने को मिलने वाला है, यानी कि यहाँ पे हाई स्कोरिंग गेम होगा, रन काफी आसानी से बन रहे हैं, कई बार यहाँ पे दो सौ रन भी बने हैं और एक बार यहाँ पे दो सौ सोलह रन भी बने हुए हैं, यानी कि बॉलर्स के लिए यहाँ पे कुछ भी नहीं है, आर्टिफिशियल पिच का यूज किया ही नहीं गया है, तो बॉल एकदम सीधी जा रही है, बल्लेबाजों के लिए यहाँ पे कोई भी मुश्किल नहीं है, आसानी से यहाँ पे रन बना करके दे रहे हैं। सबसे पहले दी लिंकन जो कि इंग्लैंड की टीम ओर से कप्तानी कर रहा है, बल्लेबाजी में ओपनर आ रहा है, एज अ विकेट कीपर खेल रहा है। बाकी यहाँ से आर यहाँ से वेयर हैगन किसी भी काम का नहीं है, इसको बिल्कुल भी लेने का नहीं सोचना है। बल्लेबाजी ऑप्शन है, कोई भी यहाँ से मूसा अहमद को लेकर के चल नहीं रहा है, लेकिन ये एक ऐसा प्लेयर है, अगर आपको लग रहा है कि नीदरलैंड की टीम इस मैच में कंपटीशन देने वाली है, बराबरी का परफॉर्म करने वाली है, तो समझ जाना कि मूसा अहमद आपको लंबा खेल करके देगा। लेकिन अगर आपको लग रहा है कि नीदरलैंड की टीम वापस से मैच में हारने वाली है, तो वहां पे ये फ्लॉप ही होगा, फ्लॉप हो सकता है। लेकिन अगर कहीं आपको लग रहा है कि नीदरलैंड की टीम जीतने वाली है, तो समझ जाना कि मूसा अहमद आपको सत्तर प्लस रन बना करके देने वाला है, यानी कि यानी कि नीदरलैंड के दो ही बड़े प्लेयर है बल्लेबाजों में, पहला नाम है सी फ्लॉइड का, दूसरा नाम है मूसा अहमद का। ये दोनों ऐसे बल्लेबाज है ना जो कि कभी भी आपको सेंचुरी भी मार करके दे सकते हैं। ये दोनों बल्लेबाजी में ओपनर आ रहे हैं, अपनी टीम के सबसे मेन बल्लेबाज है। और सी फ्लॉइड जो है इस समय नीदरलैंड की टीम ओर से कप्तानी भी कर रहा है, बल्लेबाजी में भी ओपनर आ रहा है, बॉल से भी आपको दो ओवर पूरा कर रहा है। तो सी फ्लॉइड आपके लिए इस मैच के लिए सबसे जरूरी प्लेयर रहने वाला है। अगर आप इंग्लैंड की तरफ से देखोगे, यहीं पर यहीं पर आप सारे पैसे जीतोगे और हारोगे, अगर आपने यहाँ पे ध्यान से सुना।
आर एडवार्ड जो कि इनका मेन बॉलर है, दो ओवर पूरा करेगा, शुरू कर से बॉल करेगा, पहला ओवर करेगा, तीसरा ओवर करेगा। ती यहाँ से सुरगस ये भी शुरू कर से बॉल करेगा, जैसे कि दूसरा ओवर हो गया और एक ओवर कभी पांचवा ओवर कर देगा, कभी आखिरी में करेगा, कभी चौथा ओवर भी कर देगा, यानी कि एक ओवर जरूर शुरू में करेगा। सी हैदो जो कि स्पिनर बॉलर है, बीच के ओवर्स में बॉल करेगा। ये तीनों बॉलर्स आपको दो दो ओवर पूरा बॉल करके देने वाले हैं। उसके अलावा यहाँ से ती हिल्ले, कई बार ये आपको बॉलिंग से दो ओवर पूरा कर रहा है और कई बार ये बल्लेबाजी में नंबर तीन पे आ जा रहा है। आखिरी वाले मैच में नंबर तीन पे आकर के 86 रन बना करके दिया हुआ सिर्फ 25 बॉल पे, वो भी सामने कमजोर टीम नहीं, जर्मनी सीजन की सबसे स्ट्रांग टीमों में से एक है। उससे पहले वाले मैच में जर्सी के खिलाफ इसको बॉलिंग से एक ही ओवर मिला, जहां पे इसको दो विकेट मिल गया, लेकिन आखिरी वाले मैच में इसने एक भी ओवर नहीं किया। उससे पहले वाले में मैच में भी इसने बॉलिंग से ही परफॉर्म किया हुआ है, लेकिन इस सीरीज के शुरू में जब ये सीरीज लीग वाले मैचेस में चल रही थी, वहां पे बल्लेबाजी में नंबर तीन पे आ रहा था, कई बार रन भी बना रहा था, वही वाला मौका वापस से मिला है। सी हैम्प आपके लिए किसी काम का नहीं रहेगा क्योंकि बल्लेबाजी में भी सेवन नंबर करीब आएगा, बॉल करेगा नहीं। ए रिसो प्लेयर तो काफी अच्छा है, काफी बड़े लेवल का, लेकिन इस सीरीज में इसको कोई इतना मौका भी नहीं मिल रहा, जब मौका मिल रहा है तो वहां पे परफॉर्म भी नहीं कर पा रहा है। आखिरी वाले मैच में एक और बॉल मिला, फ्लॉप हुआ। उससे पहले वाले मैच में बल्लेबाजी में भी मौका मिला, फ्लॉप हुआ, बॉलिंग से भी दो ओवर पूरा मिला, वहां भी फ्लॉप हुआ। यानी कि ये आपके लिए अभी के लिए मैं आपको कहूंगा, आपको इतना इसके बारे में नहीं सोचना है, इतना इसके ऊपर रिस्क नहीं लेना है। अगर आपको रिस्क लेना है तो हिल्ले को लेकर के चलूंगा, क्योंकि कई बार आपको बॉल भी कर रहा है, बल्लेबाजी भी कर रहा है। तो जरा गिनो इनके पास कितने बॉलर है, पहला बॉलर, दूसरा बॉलर और तीसरा बॉलर। यहां से चौथा बॉलिंग ऑप्शन है, ये पांचवा बॉलर। यहां से देखोगे तो ये दी स्कॉट हो गया जो कि सिक्स बॉलिंग ऑप्शन है, एफ एल हो गया जो कि सेवन बॉलिंग ऑप्शन है। इनके पास सेवन बॉलर्स है जिनका मिलाकर के दस ओवर मिल रहा है। अब हो क्या रहा है ना कि कई बार दी स्कॉट एक ही ओवर कर रहा है, कई बार दो ओवर पूरा भी कर दे रहा है, कई बार एक भी ओवर नहीं कर रहा। एफ एल कई बार दो ओवर पूरा कर रहा है, कई बार एक भी ओवर नहीं कर रहा। ती हिल्ले कई बार एक ओवर कर रहा है, कई बार दो ओवर कर रहा है, कई बार एक भी नहीं कर रहा। सेम वही रिसो का भी है। यानी कि मेनली जो है यही तीन मेन बॉलर्स है जो इनका मिलाकर के कम से कम पांच ओवर होगा, और हो ये भी सकता है कि छह ओवर पूरा भी मिले। लेकिन बाकी बच्चों जो चार ओवर है ना, उसके लिए एक बॉलर, दो बॉलर, यहाँ से तीन बॉलर, चार बॉलर, चार बॉलर्स के लिए चार ओवर है। तो कभी किसी को बॉल दे रहे हैं, कभी किसी को बॉल दे रहे हैं। तो ये एक आपके लिए थोड़ा सा कंफ्यूजन के लिए रहेगा। तो हो सकता है कि हिल्ले को बॉल भी दे दे, तो यही रीजन है कि हिल्ले बल्लेबाजी में भी तीसरे पे आ गया, बॉलिंग से भी मौका मिल सकता है, तो मैं इसको लेकर के चल रहा हूं। एयर रिसो को बॉल मिले या ना मिले, कोई लेकर के भी नहीं चल रहा है, कोई इतना फर्क नहीं पड़ेगा अगर ये अच्छा भी कर दे।
और ज्यादातर मैच में फ्लॉप भी हो रहा है, भले ही मौका मिले, लेकिन ज्यादातर मौकों पे इसको मौका मिल भी नहीं रहा। एफ फेलोस का भी सेम वही है, ज्यादातर मौकों पे इसको बॉलिंग करने का ओवर नहीं मिल रहा है। यहाँ पर इसने एक ही ओवर किया, इससे पहले देखोगे यहाँ पे एक भी ओवर नहीं किया, यहाँ पर एक ओवर बॉल किया हुआ है, तो कई बार ओवर कर भी रहा है, कई बार नहीं भी कर रहा है। पहले मैच में माल्टा के खिलाफ इसने एक भी ओवर नहीं किया हुआ है। अभी के लिए मैं फेलोस को भी लेकर के नहीं चलूंगा क्योंकि ओवर मिलेगा जरूरी नहीं है। अगर आपको लेने का मन ही है तो यहाँ से ती बेवन जो कि बल्लेबाजी में ज्यादातर मौकों में नंबर चार या नंबर पांच पे आ रहा है। ओपनर आएंगे दी लिंकन और यहाँ से सैम यंग, ये दोनों ओपनर आएंगे, तो ये दोनों आपके लिए जरूरी रहेंगे। नंबर तीन पे कई बार यहाँ से ती हिल्ले जा रहे हैं, तो ये भी जरूरी रहेगा। तो ये जो चार प्लेयर है ना, ये चार प्लेयर आपके लिए इंग्लैंड जो कि टीम जीतने वाली है, ये चार प्लेयर आपके लिए जरूरी रहेंगे, चारों को लेकर के चलना ही चलना है। बाकी यहाँ पर बचे हुए ये जो छह प्लेयर है ना, ये छह प्लेयर में आपको बिल्कुल भी रिस्क लेने का नहीं सोच रहे, ये छह प्लेयर आपके लिए जरूरी रहेंगे। बाकी पांच प्लेयर को आपको रिस्क लेना है, उसके बारे में आगे देखेंगे। उससे पहले अगर आप मेरे टीम से इस मैच में पैसे लगाने का सोच रहे हो तो उसके लिए आपको हमारे Telegram Channel पर ज्वाइन होना पड़ेगा, जहां पर सिक्सटी थ्री थाउजेंड के करीब लोग पहले से फ्री में ज्वाइन है, आप भी फ्री में ज्वाइन हो पाओगे। आज के दिन के चार मैचेस मैंने कवर किए हुए हैं, तो चार सॉरी तीन मैचेस कवर किए, तीनों मैचेस की फाइनल टीम मैंने अपने चैनल को आपको दिया हुआ है। तो इस मैच की भी आपको फाइनल टीम मिलने वाली है। हमारे Telegram Channel का लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन बॉक्स में पिन किया हुआ लिंक मिल जाएगा, जहां से आप फ्री में ज्वाइन हो पाओगे। फ्री में ज्वाइन कर लेना, आगे आने वाले सारे मैचेस की जिसमें भी मैं अपने पैसे लगाऊंगा उसकी फाइनल टीम आपको भेज दूंगा। किस ऐप के ऊपर लगा रहा हूँ, कितने पैसे लगा रहा हूँ, सारा इंफॉर्मेशन के साथ। तो ज्वाइन होना बिल्कुल ही मत भूलना। सबसे पहले अगर इंग्लैंड की टीम पहले बॉल कर रही है, क्योंकि सामने मुझे लगता है नीदरलैंड की टीम मैच हार सकती है, तो वहां पे आप ये भी कर सकते हो कि तीनों बॉलर्स को ले लो, क्योंकि स्टोरगेस ने आखिरी वाले मैच में कमाल की बॉल करके दिया हुआ है, जहां पे इसको तीन तीन विकेट भी मिले, वो भी जर्मनी जैसी टीम के खिलाफ। नीदरलैंड की टीम तो इस सीजन में काफी बेकार परफॉर्म कर रही है बल्लेबाजी में, कोई भी बल्लेबाज इनका फॉर्म में नजर ही नहीं आ रहा। उसके लिए ये रिसोर एच सी के हैम्प के ऊपर मैं रिस्क लूंगा नहीं। यहां पर आपको सोचना है टी बेवन अगर नंबर चार पर है तो काफी अच्छा बल्लेबाज है, सिक्सर किंग प्लेयर है, जब भी इसको मौका मिल रहा है परफॉर्म जरूर कर रहा है। यहां पर इसने काफी लंबा खेला, उससे पहले यहां पर भी इसने काफी लंबा खेला हुआ है, जब जब इसको मौका मिला हुआ है तब तब इसने परफॉर्म करके दिया हुआ है। लेकिन इसका प्रॉब्लम यही कि बल्लेबाजी में काफी नीचे आ रहा है। अगर इंग्लैंड की टीम पहले बल्लेबाजी कर रही है आप इसको आसानी से ले सकते हो, लेकिन अगर चेस कर रही है वहां पे आपके लिए थोड़ा सा प्रॉब्लम हो सकता है कि लेकर के मत चलना। दी स्कॉट को लेकर के चलने का सोच रहा हूं, क्योंकि कई बार ये आपको एक दो ओवर बॉल भी कर रहा है और कई बार ये बल्लेबाजी में नंबर चार पे आ जा रहा है, बेवन नंबर पांच पे आ रहा है। और दी स्कॉट जो आखिरी वाले मैच है भले ही फ्लॉप हुआ है, लेकिन उससे पहले के तीन मैचेस में लाइन से गजब का परफॉर्म करके आया हुआ है और तीनों मैच में जरा देखो बल्लेबाजी में ही रन बना करके आया हुआ है। तो आखिरी वाले मैच में मौका नहीं मिला, लेकिन अब वाले मैच में मौका मिलने के पूरे चांस रहेंगे। वहीं सामने नीदरलैंड की टीम की ओर से अगर आपको लग रहा है कि हारने वाली अगर चेस कर रही है, वहां पे आप मूसा अहमद को ना लोगे तो वहां पे आपके लिए आसान हो जाएगा कि टी बेवन को लेकर के चल सकते हो। अगर इंग्लैंड की टीम पहले बॉल कर रही है, आपको लग रहा है कि इंग्लैंड की टीम की ओर से फेलोस को वापस से दो ओवर पूरा मिलेगा, आप इसको ले सकते हो। लेकिन मैं वापस से अपने प्लेयर को बैक करके चल रहा हूं मूसा अहमद को, क्योंकि इसका रिकॉर्ड इतना ज्यादा अच्छा है ना कि कभी भी आपको लंबा परफॉर्म करके दे सकता है। उसके अलावा यहां से एस बरात जो कि नीदरलैंड की टीम ओर से कप्तानी कर रहा है, बल्लेबाजी में नंबर पांच पे आ रहा है, बॉल से भी आखिरी मैच से दो ओवर पूरा किया हुआ है। सिकंदर जुल्फिफर काफी अच्छा बॉलर है, विकेट देगा बॉलर है, अगर एक ओवर भी करेगा तो वो भी नवा या फिर दसवां ओवर करेगा, यानी कि काफी अच्छा बॉलर है। बल्लेबाजी में भी नंबर छह पे आकर के जितने बॉल मिलेगा ना उसका तीन गुना रन बनाएगा, काफी अच्छा प्लेयर है। बस मौका मिलने की देरी है, मौका मिलेगा तो समझ जाना कि आपको परफॉर्म करेगा ही करेगा। तो सिकंदर अब्बास को ले, जुल्फर को लेकर के चलने लगा, क्योंकि एलन बासना ये भी काफी अच्छा प्लेयर है, लेकिन इसका बल्लेबाजी क्रम नंबर आठ पे रखा गया है, इतना नीचे आ रहा है। और बॉलिंग से कई बार एक ओवर करेगा, कई बार दो ओवर करेगा। सामने इतनी मजबूत टीम है कि हो सकता है कि बॉलिंग से फ्लॉप हो जाए, तो सिकंदर को लेकर के चल रहा हूं जो कि आपको बल्लेबाजी में भी बैकअप दे करके जा सकता है। यहां से अगर आपका मन है तो आप ओ एलन बास को लेकर के चल सकते हो। यहां से अगर आपका मन है एम लेविट जो कि बल्लेबाजी में नंबर चार, चार पे आएगा, सामने काफी मजबूत टीम है, यही रीजन है कि लेकर के नहीं चल रहा हूं। यहां से अगर इंग्लैंड की टीम पहले बल्लेबाजी कर रही है, बेवन के ऊपर रिस्क ले सकते हो। इंग्लैंड की टीम अगर चेस कर रही है वहां पे एफ फेलोस को लेकर के चल सकते हो। यहां से अगर नीदरलैंड की टीम पहले बॉल कर रही है वहां पे आप ओ एलन बास को लेकर के चल सकते हो। यहां से वी किंगवा जो कि शुरू कोर्स में बॉल करेगा, पहला और तीसरा ओवर अगर आपको लग रहा है कि नीदरलैंड की टीम जीत सकती है आप लेकर के चलना, लेकिन अभी के लिए लेकर के नहीं चलूंगा। ए जैन जो कि इनका सबसे मेन बॉलर है, स्पिनर बॉलर है, दो मैचेस के लिए दोनों मैच में काफी अच्छा परफॉर्म किया हुआ, दो ओवर पूरा करेगा, काफी अच्छी बॉल कर रहा है, लेने का मन है ले सकते हो, लेकिन सामने वाली टीम काफी अच्छी है तो मैं लेकर के नहीं चल रहा हूं। अभी के लिए मैं सी फ्लॉइड को कैप और दी लिंकन को वीसी लेकर के चल रहा हूं। बाकी दी स्कॉट भी काफी अच्छा प्लेयर है वीसी के लिए। उसके अलावा आपको यहाँ से आर एडवार्ड को भी वीसी बना करके चल सकते हो। ये एक हमारे एनालिसिस बेस की टीम है, फाइनल टीम जो भी होगी टॉस होने के बाद अपने Telegram Channel को आपको फ्री में अपनी फाइनल टीम भेज दूंगा, जिसका लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन बॉक्स से पिन किया हुआ मिल जाएगा। ना मिले तो सीधे सीधे कमेंट करके पूछ लेना, उसका भी आपको रिप्लाई मिल जाएगा। उसके अलावा अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, यूजफुल लगा, एक काम कर लेना, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। सारे टी टेन मैच की ज्यादातर मैचेस की वीडियोस आपको इसी चैनल के ऊपर मिल जाएंगी।